आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Fill in the blanks with suitable words. यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक में बोला गया haemophilia is a dash disorder. तो Haemophilia के बारे में स्टडी करेंगे। Haemophilia होता क्या है? तो एक ऐसा टाइप का disorder होता है जिसमें हमारे ब्लड के अंदर जब भी कोई वूंड बनता है, जब भी कोई वूंड क्रिएट होता है, तो इस वूंड को क्लॉट करने के लिए क्लॉटिंग फैक्टर्स बनाए जाते हैं। ये क्लॉटिंग फैक्टर्स प्रोटीन्स होते हैं। क्लॉटिंग फैक्टर्स को बनाया जाता है एंड ये होते हैं प्रोटीन्स। एंड इन्हीं की मदद से जो वूंड होता है वो क्लॉट कर जाता है। तो वूंड के क्लॉट होने से क्या होता है कि ये प्रोटीन्स हेल्प करते हैं ब्लड लॉस को प्रिवेंट करने में। अगर वूंड जो है एज इट इज रहेगा तो ब्लड लॉस बहुत ज़्यादा होगा, तो ब्लड लॉस को प्रिवेंट करते हैं ये क्लॉटिंग फैक्टर्स। अब Haemophilia में यही क्लॉटिंग फैक्टर्स जो होते हैं ये अफेक्ट हो जाते हैं। Haemophilia एक ऐसा जेनेटिक disorder है जिनमें ये क्लॉटिंग फैक्टर्स का फॉर्मेशन ही नहीं होता, तो ये फॉर्म ही नहीं हो पाते, जिस वजह से अगर छोटा सा भी कट लग जाता है उस इंसान के जिसको Haemophilia है तो उसको कंटिन्यूस ब्लीडिंग होती रहती है, कंटिन्यूस ब्लीडिंग होती है and this can result in blood loss, बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो जाता है उस इंसान के। अब ये जो disorder होता है Haemophilia, ये होता किस पर है? तो ये होता है म्यूटेशन की वजह से। म्यूटेशन हो जाती है ऑन एक्स क्रोमोसोम, यानी जो ये ब्लड क्लॉट बनाने वाला जीन होता है ये प्रेजेंट होता है एक्स क्रोमोसोम पे, एंड जब इसके अंदर म्यूटेशन हो जाती है तो उससे Haemophilia हो जाता है। ये एक्स क्रोमोसोम पे तो होता है पर ये एक रिसेसिव disorder होता है। रिसेसिव इसलिए होता है क्योंकि इस म्यूटेशन की दो कॉपीज चाहिए होती हैं, दो कॉपीज होंगी तभी ये म्यूटेशन जो है एक्सप्रेस होगा, वरना ये एक्सप्रेस नहीं होगा। तो एक रिसेसिव disorder होता है। वेयर एज क्या होता है, क्योंकि मेल्स के पास तो केवल एक ही एक्स क्रोमोसोम प्रेजेंट होता है, अगर ये एक्स क्रोमोसोम म्यूटेटेड हुआ तो मेल्स के अंदर ये एक्सप्रेस हो जाता है disorder. वेयर एज फीमेल्स जो होती है जिनका के, जिनके पास केवल एक ही ऐसा क्रोमोसोम प्रेजेंट है जो कि म्यूटेटेड है, तो वो कैरियर बन जाती है, मतलब उनके अंदर ये डिजीज़ देखने को नहीं मिलता, disorder देखने को नहीं मिलता, बट ये आगे जनरेशन में पास ऑन कर सकती हैं। जब फीमेल्स के दोनों एक्स क्रोमोसोम म्यूटेटेड हों तभी ये अफेक्टेड फीमेल्स होती हैं। तो इसलिए एक एडवांटेज होती है फीमेल्स के पास क्योंकि उनके पास दो एक्स क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कि Haemophilia जो है वो है एक सेक्स लिंक्ड, सेक्स लिंक्ड क्योंकि एक्स क्रोमोसोम पर इसका म्यूटेशन प्रेजेंट है एंड क्योंकि ये रिसेसिव है तो ये रिसेसिव disorder है।
CLASS 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।